Hi guys, welcome to the code behavior. So uh, today we are watching Laravel Angular tutorial part 10. Okay. So previous video में हमने देखा था कि राउटिंग uh, के बारे में कि राउटिंग हम कैसे क्रिएट करते हैं, किसी component को हम uh, कैसे राउटिंग क्या होता है कि बाय डिफ़ॉल्ट जब भी हम अगर यस करते हैं तो राउटिंग क्रिएट हो जाती है। जब भी हम प्रोजेक्ट को क्रिएट करते समय डिफ़ॉल्ट राउटिंग को यस करते हैं तो ये राउटिंग जो फाइल्स होती हैं वो क्रिएट हो जाती हैं, जो टी एस फाइल्स होती हैं। तो और इसके और प्रीवियस वीडियो हमने देखा था कि component को हम क्रिएट कैसे करते हैं और उसे हम राउटिंग की हेल्प से कैसे लोड करते हैं। ओके, सो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो bootstrap होता है, bootstrap का क्या होता है कि सी एस एस होता है, जे एस होता है। bootstrap एक तरह से पूरा फ्रेमवर्क है जो कि फ्रंट एंड को फ्रंट एंड को डेवलप करने में हेल्प करता है। ठीक है, सो आज के इस वीडियो में हम bootstrap को npm की हेल्प से इंस्टॉल करेंगे और उसका यूज़ देखेंगे कि हम उसे कैसे यूज़ करते हैं। ठीक है, सो, हम कमांड लाइन की हेल्प से इसे हम कर, करते हैं। ठीक है, सो हमारा जो प्रोजेक्ट का डायरेक्टरी स्ट्रक्चर है उसका नाम है लारांग। इसके अंदर हम जाते हैं तो ये हमारा क्या है, फ्रंट एंड है एंगुलर ऐप, और ये लारा ट्यूब जो Laravel में है वो क्या है, बैक एंड है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हमें करना है सेकेंड टर्मिनल हम देखते हैं इसमें। ठीक है, सी डी, आपको जो आपका प्रोजेक्ट है उसके अंदर ही जाके जो भी करना है करना है। तो हमें क्या करना है यहाँ पे, npm install bootstrap। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज़ और है, अगर आप npm install bootstrap लिखते हो तो इस केस में क्या होगा कि जो लेटेस्ट bootstrap का वर्जन है वो इंस्टॉल होगा, या फिर अगर कोई आपको पर्टिकुलर वर्जन देना है तो यहाँ पे आप दे सकते हो कि थ्री डॉट जो भी वर्जन्स होंगे, या फिर फोर डॉट करके। ठीक है, जो भी वर्जन थर्ड या फोर्थ आपको इंस्टॉल करना है तो इसको हम इंस्टॉल करते हैं। ठीक है, तो ये इंस्टॉल हो रहा है। अब हमें यहाँ पे देखना ये है कि यहाँ पे क्या लिख रहा है, npm update check fail try running with sudo और गेट एक्सेस। ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, sudo जो प्रिविलेज जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूज़र होता है उसकी उसको यूज करके हमें इसे इंस्टॉल करना होगा। sudo npm install bootstrap। ठीक है, तो आप sudo की हेल्प से करोगे जिससे आपका जो एडमिन होता है उस उसका उसके अकॉर्डिंग उसको सारी एक्सेस मिली होती है, तो उसकी हेल्प से हम इसे इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आप पासवर्ड एंटर करोगे।
ठीक है, पासवर्ड एंटर करते हैं, ये क्या होगा, इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो let's see how much time it will take to install the bootstrap. ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया, ninety four package are looking for funding, run npm fund for details, found zero vulnerability. तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो हमारा bootstrap है वो इंस्टॉल हो गया। अभी हम इसको चेक भी करेंगे। तो एन जी सर्व हम फिर से कर देते हैं, ठीक है, फिर से हम इसे इनिशिएट करते हैं। ठीक है, तो ये क्या हो रहा है, ये चल रहा है, ठीक है, रन हो रहा है। अब हम यहाँ पे चेक करते हैं नोड मॉड्यूल में कि bootstrap आया है कि नहीं आया है। ठीक है, तो यहाँ पे हम चेक करते हैं नोड मॉड्यूल के अंदर कंट्रोल एफ bootstrap. तो bootstrap का यहाँ के एक फोल्डर बन गया है। ठीक है, bootstrap का यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट हो गया है। इसमें bootstrap की जे एस फाइल कहाँ पे है, bootstrap dot J S file, bootstrap dot C S S file. तो अगर हमें सी एस एस फाइल इसकी इंक्लूड करनी है तो कहाँ क्या करना पड़ेगा, bootstrap डिश सी एस एस। ठीक है, तो कहीं भी यूज़ करने से पहले, इसके पहले जो अगर हम देखेंगे कि जो नोड मॉड्यूल वाला फोल्डर है, तो इसमें पहले जो है bootstrap का फोल्डर नहीं था, मतलब bootstrap का जो हमारे हम प्लगइन यहाँ पे यूज़ करना चाह रहे हैं वो पहले यहाँ पे नहीं था। ठीक है, नोड मॉड्यूल के अंदर, लेकिन अब इंस्टॉल करने के बाद आ गया है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, जो हमारा आ, कौन सा component हमने क्रिएट किया था पिछले वीडियो में, यूज़र component, इसमें हो गया ये यूज़र वर्क्स। ठीक है, अब हम इसमें क्या करते हैं, bootstrap की क्लास यूज करते हैं, क्लास। ठीक है, यहाँ पे हम इसको देते हैं टेक्स्ट प्राइमरी। ठीक है, टेक्स्ट प्राइमरी। तो हम यहाँ पे चेक करते हैं कि ये चेंज हुआ कि नहीं। अगर इसे हम रन करते हैं तो चेंज नहीं हुआ है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इसे एन जी, इसे हम फिर से रन कर लेते हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना पड़ेगा, जो हमारा एंगुलर डॉट जेसन फाइल है, एंगुलर डॉट जेसन फाइल में क्या होता है, जो ऐप की कॉन्फ़िगरेशन होती है वो यहाँ पे गिवन होती है। ठीक है, तो हमें यहाँ पे क्या चेक करना है, बिल्ड के अंदर बिल्ड नाम का जो यहाँ पे एरे है, ये ये बिल्ड है। यहाँ पे बिल्ड के इनसाइड जो स्टाइल नाम का एरे है, ठीक है, बिल्ड ऑब्जेक्ट है, इसके अंदर स्टाइल एरे है। यहाँ पे हम जो third party C S S include कराना चाहते हैं इंक्लूड करा सकते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, जो bootstrap है उसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। तो वो किसके अंदर है, node modules, node underscore modules. ठीक है, क्योंकि जो हमारा रूट फोल्डर है वो क्या है, एंगुलर ऐप है।
ठीक है, एंगुलर ऐप, ये हमारा जो एंगुलर का स्ट्रक्चर है उसका ये मेन है, मेन फोल्डर है। इसके अंदर क्या है, नोड मॉड्यूल्स। नोड मॉड्यूल्स के अंदर हमें कहाँ जाना है, bootstrap, ठीक है। तो हम यहाँ पे देते हैं नोड मॉड्यूल बूट bootstrap, ठीक है। उसके बाद हमने दिखाया था आपको कहाँ है, डिस्ट, ठीक है, सी एस एस, उसके बाद bootstrap main dot C S S, ठीक है। हमने इसे क्या किया, इंक्लूड किया, इंक्लूड किया तो इसे अब रन होना चाहिए, ठीक है। हम यहाँ पे चेक करेंगे, अगर हम इसको रन करते हैं, अभी एन जी सर्व हमने किया था तो एन जी सर्व यहाँ पे कंपाइल्ड हो गया। फिर से हमें इसे एन जी सर्व करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये कंपाइल्ड सक्सेसफुली हो गया। और इस केस में क्या हो गया, यूज़र वर्क्स। तो यहाँ पे क्या हो गया, जो प्राइमरी कलर है bootstrap का, टेक्स्ट प्राइमरी क्लास की हेल्प से जो आता है वो यहाँ पे क्या हो गया है, ओवरराइड हो गया है, मतलब वर्क कर गया है, ठीक है। तो ये bootstrap की जो क्लास है टेक्स्ट प्राइमरी, अगर हम यहाँ पे टेक्स्ट वार्निंग करते हैं तो वार्निंग आ जाएगा, ठीक है। ये वार्निंग हो गया। तो यहाँ पे देखो क्या हो गया, वार्निंग कलर आ गया। जो भी आप डिफरेंट डिफरेंट यूज़ करोगे वो आ गया। सो गाइस, इस वीडियो में हमने देखा कि bootstrap को इंस्टॉल कैसे करते हैं। अगर bootstrap को npm की हेल्प से हम इंस्टॉल करते हैं तो कहाँ पे जाके इंस्टॉल होता है। तो जो भी आप थर्ड पार्टी या कुछ भी इंस्टॉल करोगे तो हमेशा आपको कहाँ जाएगा, वो नोड मॉड्यूल के अंदर ही जाएगा, ठीक है। ये जो नोड मॉड्यूल है, जो भी थर्ड पार्टी लाइब्रेरीज होती है हमेशा नोड मॉड्यूल के अंदर ही आती है, ठीक है। तो यहाँ पे कहाँ जाएगा, ये नोड मॉड्यूल्स के अंदर ही जाएगा, ठीक है। सो bootstrap हमने इंस्टॉल कर लिया है, उसका हमें यूज़ कैसे करना है और उसे इंपोर्ट कहाँ पे कराना है वो हमने देख लिया कि एंगुलर डॉट जेसन फाइल में हमने इंपोर्ट किया। सो गाइज, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे सर्विसेज के बारे में, एंगुलर सर्विसेज के बारे में, like what is services, why we create service and how to use service properties, ठीक है। तो सर्विस के प्रॉपर्टीज़ को भी कैसे यूज़ करते हैं, ये सब भी हम चीज़ें अगले वीडियो में देखेंगे। सो, अगर आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम हो, bootstrap इंस्टॉल करने में कोई प्रॉब्लम हो, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और गाइज़, अगर आपको वीडियोस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.